हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू चानल लॉजिक कॉम्पृटर इंस्टूटूटूट और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए लेट टेस्ट उडियो देखने के लिए तो दोस्तो इस सेक्षिन में हम देखते हैं इंट्रोड़क्शन ऑप C++ प्रोग्रामिंग लैंग्विज के बारे में में। दोस्तों कि लंग्विज है क्या है। अंधुल्स इस दिखियैं और demand everybody वेज़ डिवलप्स की in 1980 में at Bill Laboratory of AT&T अमेरिकन टेलिफोन एंड टेलिग्राफ लोकिटेड इन USA जो कि USA में लोकिटेड है यहाँ पर दिखें कुछ हम बिजार निश्टो स्टूप इस साइंटिस्ट के बारे में जान लेते हैं बिजार निश्टो स्टूप एक साइंटिस्ट है जो कि उनके PhD के दौरान उन्होंने सिमिला 67 यह जो प्रोग्राइमिंग लैंग्विज है इस पर श्टडी करना शुरू कर दिया तो सिमिला 67 यह जो लैंग्विज है और फर्स्ट ऑब्जिक ओरेंटेड प्रोग्राइमिंग लैंग्विज है इस पर उन्होंने स्टेडी करना शुरू कर दिया तो उन्होंने वहाँ पर उन्होंने डिटेक्ट किया कि लेंग्विज है वह जो पर क्यों यहांने उसका इडिक्शन फास्ट भी हो सकता है तो दीखिए तो उन्होंने C language पर study करना शुरू कर दिया जो कि C language जो है वो structure oriented language है तो उस language पर उन्होंने study करना शुरू कर दिया था और study करने के बाद उन्होंने C language में object oriented के concept जो है classes, object, polymorphism, inheritance वो C language में add कर दिये और उन्हों उन्होंने उस new language को नाम दिया C with classes जो कि आज हम C++ के नाम से जानते है तो दिखिए और बाद में in 1980 से में C with classes यह तो नाम दिया था वो change करके उन्होंने उसे C++ यह नाम दे दिया तो इस तरह से C++ language क्या होगी डेलफ होगी तो यह है introduction of C++ और आगे का जो concept है और आगे के ले सिक्टेर में आगे के अच्टेसिन में हम देखते है और थैंक्स पर वाचिंग और सब्सक्राइब और चैनल लॉजिक कॉंपृटर इंस्ट्टीट वार मोर इंट्रेस्टिंग वीडियो